केन्द्र सरकार ने केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व बंटवारे के लिए 15वें वित्त आयोग के गठन को मंजूरी दे दी है। नया वित्त आयोग देश में गुड्स एंड सर्विसेज टैक्सेस जीएसटी से हुए बदलावों को केंद्र में रखते हुए नए सिरे से केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व बांटने का नया फॉर्मूला तैयार करेगा। रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर वाई वी रेड्डी के नेतृत्व में बने 14वें वित्त आयोग की सिफारिशों की मियाद 2015 से 2020 तक है। लिहाजा 1 अप्रैल 2020 के बाद केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व बंटवारे के लिए 15वां वित्त आयोग अपनी सिफारिशें करेगा। केंद्रीय कैबिनेट ने बुधवार को इस आयोग के गठन और आयोग के टर्म ऑफ रेफरेंस को मंजूरी दे दी है। हालांकि अभी केंद्र सरकार को नए आयोग के चेयरमैन और सदस्यों पर फैसला लेना है। सरकार ने दिवालियापन कानून को और सख्त बनाने के लिए प्रस्तावित सुधारों को भी मंजूरी दे दी है। अरुण जेटली ने कहा कि इंसॉल्वेंसी और बैंक करप्सी कोड में सुधार को मंजूरी दी गई है, जिससे गंदे कर्ज से बचने के लिए लोग विलफुल डिफॉल्टर जैसी स्थिति में फायदा ना उठा सके। हालांकि इस मंजूरी से पहले केंद्र सरकार ने देश के बैंकों को निर्देश जारी करते हुए कहा था कि बैंकों को यह सुनिश्चित करना होगा कि दिवालिया घोषित हो चुके किसी व्यक्ति या संस्था को दोबारा जब्त हुए संपत्ति खरीदने का मौका नहीं दिया जा रहा है। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जज की सैलरी में इजाफा करने की मंजूरी दे दी है।